हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ इंस्टेंट बनने वाले आलू चिप्स की रेसिपी शेयर करूंगी। कोई भी स्पेशल आलू का मैंने यूज़ नहीं किया है, ना ही कोई स्पेशल तरीका, बट फिर भी ये जो आलू के चिप्स हैं ना बहुत ही क्रिस्पी बन कर के तैयार होंगे। और मैंने दो तरीके से इसे बनाना बताया है। तो ये मैंने नए वाले आलू ले लिए हैं जो अभी ईज़िली बहुत ही आसानी से सभी जगहों पे अवेलेबल है। ये वही आलू है, इसकी जो स्किन होती है ना वो बहुत ही पतली होती है, बहुत ही आराम से निकल जाती है और छूने में भी मतलब दबाने में भी ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है। पुराने आलू बिल्कुल मत लीजिएगा, उससे जो चिप्स है अच्छे नहीं बनते हैं। वैसे जो मार्केट में आलू के चिप्स मिलते हैं वो लोग अलग सा आलू ही यूज़ करते हैं। एक स्पेसिफिक आलू आता है चिप्स बनाने के लिए जिसे कि चिप्सोना आलू भी बोलते हैं, और वो हर जगह पे अवेलेबल नहीं होता है। लेकिन ये जो नए वाले आलू हैं बहुत ही आसानी से अभी सभी जगहों में मिल जाते हैं, तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, हंड्रेड टेन परसेंट रिजल्ट आएगा। तो मैंने यहाँ पर एक ही साइज़ के मतलब बड़े-बड़े साइज़ के पांच आलू लिए हैं, छील करके इसे पानी में ऐड कर देंगे। ठंडा पानी लीजिएगा तो और भी अच्छा है, आलू एकदम कड़क हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पर चिप्स बनाने के लिए स्लाइसर ले रही हूँ। तो ये बहुत ही आसानी से सभी जगहों में अवेलेबल होता है, मतलब हर लोग के पास कॉमन सा स्लाइसर है। तो ये जो स्टील वाला है ना मेरा, ये बहुत ज़्यादा मोटा मोटा इससे चिप्स निकलता है, तो मैं इससे नहीं बनाऊंगी। बहुत मोटा मोटा अगर आप स्लाइस करेंगे ना चिप्स को तो पकने में बहुत टाइम लगेगा, सॉफ्ट हो जाएंगे, लाल हो जाएंगे और चिप्स अच्छे नहीं बनेंगे। तो आप ना ऐसा स्लाइसर लें जिससे कि जो चिप्स है ना, मतलब जब आप आलू काटें ना एकदम पतले पतले एक समान स्लाइस में निकले तो ही जो है चिप्स बहुत ही अच्छे बनेंगे। देखिए ये तो मैंने बहुत पतला पतला बनाया है, इससे हल्का मोटा भी रहेगा तो चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये मैंने आपको दिखाया है। अब मैं क्या करूँगी ना, जो आलू है ना वो डायरेक्टली पानी में ही मैं यहाँ पर ग्रेट कर रही हूँ, ताकि जो आलू है ना बिल्कुल भी काले नहीं पड़े। और आप देख सकते हैं ये कितने पतले पतले लग रहे हैं देखने में। तो ये जो स्लाइसर है ना स्पेशली आलू चिप्स बनाने के लिए आता है और ये बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा, तो आप ये भी ले सकते हैं। लेकिन आप हाथ से नहीं काटें, हाथ से इतने अच्छे से राउंड राउंड पतले पतले स्लाइस नहीं कटते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पर तीन आलू को ग्रेट कर लिया है, पांच लिया था, तीन अभी बना रही हूँ, दो का अलग बनाऊँगी। तो इसे हम क्या करेंगे ना, पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च वगैरह है ना वो निकल जाए। और आप चाहें ना तो इसे थोड़ी देर के लिए पानी में भी डाल के रख सकते हैं, ठंडे पानी में ना, जिससे कि जो आलू है ना और भी कड़क कड़क हो जाएंगे। चिप्स बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो आलू के चिप्स को फ्राई करने का भी तरीका होता है, आप ऐसे इसे नहीं फ्राई कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर एक सूती का कपड़ा ले रही हूँ। इसमें क्या करेंगे, जो आलू है ना जो हमने पानी में डाल के रखे थे वो निकाल करके थोड़ा फैला देंगे, सिर्फ पाँच से सात मिनट तक के लिए, इससे ज़्यादा नहीं। आप चाहें तो इसे दो पाँच मिनट तक के लिए फ़ैन के नीचे भी रख सकते हैं।
बट मैं यहाँ पर इसे यहीं पर फैला रही हूँ और आप कोशिश कीजिएगा ना एक एक आलू को आप इस तरह से फैला लें ताकि बहुत ही आसानी से जो पानी है ना सूख जाए। तो मैंने यहाँ पर ऊपर से दूसरा सूती का कपड़ा रखा है और इसके ऊपर जो भी एक्स्ट्रा पानी लगे हुए हैं ना वो हम पोंछ के हटा लेंगे। वैसे पानी इसलिए हटाते हैं ना, जब हम इसे फ्राई करें ना तो बहुत ज़्यादा जो पानी है ना उड़े नहीं, मतलब तेल उड़े नहीं, इसी वजह से। अब बना लेंगे कि यहाँ पर इंस्टेंट वाला मसाला। तो मैंने यहाँ पर लिया है सादा नमक, काला नमक, आमचूर और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो हमारा ये इंस्टेंट झटपट वाला चटपटा मसाला बन करके तैयार हो गया है। और देखिए यहाँ पर जो आलू है ना सेमी ड्राई हो गया, मतलब हल्के हल्के इसके जो ऊपर में पानी लगा हुआ था ना वो सूख गया है, मतलब पोंछ दिया था मैंने। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो तेल आप यहाँ पर अच्छा गर्म कर लें तभी आप आलू चिप्स फ्राई करें, जिससे कि जो आलू जो चिप्स है ना बहुत ही अच्छे एकदम वाइट बन करके तैयार होंगे। इसमें जो भी पानी है ना वो फटाफट से उड़ना स्टार्ट हो जाएगी। वैसे ये जो चिप्स मुझे ऐसा फील हुआ ना कि मैंने बहुत ज़्यादा पतला पतला बनाया है। आप चाहें तो इसे हल्का सा मोटा भी बना सकते हैं, बट बहुत ही अच्छे चिप्स बनते हैं, जैसे भी बना ले, बट बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाएं, नहीं तो चिप्स अच्छे वाइट नहीं बनेंगे, लाल हो जाएंगे, कहीं से किसी साइड लाल हो जाएगा, किसी साइड जल जाएगा। और तेल यहाँ पर गर्म होता जाए, आपको हार्डली मतलब दो से तीन मिनट लगेंगे एक बार चिप्स को फ्राई करने में। उलटते पलटते आप चिप्स को फ्राई करें। जैसे ही आप इसे फ्राई करेंगे ना आपको ना चिप्स खुद ही कड़क मालूम चलने लगेंगे और ये साथ ही साथ कढ़ाई में ही कड़क हो जाते हैं। निकालते के साथ ही आप इसमें थोड़ा सा मसाला छिड़कें, और क्योंकि लेट हो जाएगा ना तो जो तेल है ना वो हट जाएगा, तो मसाले जो है ना चिपकेंगे नहीं। और आप देख सकते हैं चिप्स हमारी कितनी अच्छी क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है, एकदम मार्केट जैसा। ऐसा भैय्या बोल रहे हैं, मैं नहीं, लेकिन हाँ मार्केट जैसा ही बन करके तैयार हुआ था। और ये यहाँ पर मैंने दूसरा बैच भी फ्राई किया, ऊपर से वापस से इसमें मसाला छिड़कते जाएंगे। आप जैसे जैसे बैचेस में फ्राई करें इसके ऊपर मसाला स्प्रिंकल कर दें। और थोड़ा सा मैंने वाइट ही रखा है, मतलब प्लेन रखा है, जिसमें कि मैंने सिर्फ वाइट वाले नमक छिड़के हैं, जो कि मैंने अव्यू के लिए रखा है। और यहाँ पर देखिए चिप्स कितने सारे बन करके तैयार हो गए हैं। अब चलते हैं दूसरे तरीके से बनाने के लिए, जिसे कि हमारे तरफ ना फरारी बोलते थे, पता नहीं क्यों बट फरारी बोलते थे। तो इसमें जो आलू के चिप्स हैं ना, हल्का सा मैंने मोटा मोटा निकाला है, आप चाहें तो थोड़ा और भी मोटा यहाँ पर इसे स्लाइस कर सकते हैं। छः से सात हम इस तरह से स्टक कर देंगे और पतला पतला यहाँ पर इस तरह से काट लेंगे। बंगाली में इसे आलू झूरी भाजा भी बोलते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और मतलब चावल दाल के साथ भी इसे खाया जाता है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर देखिए बाकी के सारे आलू पतले पतले काट लिए और ये यहाँ पर दो ही आलू हैं।
काटने के बाद हम तुरंत ही क्या करेंगे, इसे वापस से पानी में डाल देंगे। अगर आपको पानी बहुत ज़्यादा गंदा लगे ना तो एक दो बार आप इसे भी धो लें और सेम उसी तरीके से हम इसे भी सूती के कपड़े में रख देंगे और थोड़ा-थोड़ा ऊपर से पानी पोंछ देंगे। आप चाहें तो दो पाँच मिनट के लिए फ़ैन के नीचे भी रख सकते हैं, उससे भी पानी उड़ जाते हैं। तेल को यहाँ पर अच्छा सा गर्म कर लेंगे और फिर क्या करेंगे ना, इसे ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा फ्लेम को कम कर देंगे और इसे अलटते पलटते क्रिस्प हो जाने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है चिप्स के कंपैरिजन में। और देखिए मैंने यहाँ पर आलू फ्राई कर लिया। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी मूंगफली। तो इसमें मूंगफली भी डाली जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आपको नहीं पसंद तो स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वही मसाला दो चम्मच के करीब। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैंने दो चम्मच के करीब यहाँ पर बारीक की हुई चीनी ऐड की है। थोड़ी खट्टी मीठी नमकीन रहती है, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। दोनों ही रेसिपी बहुत ही इजी है। वैसे मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं ये चिप्स, लेकिन घर में बनाइएगा फ्रेश तेल से तो आपको अलग सा ही टेस्ट आएगा। ट्राई कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में।